नमस्कार, स्वागत है LNMU Notes में। इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं जो Lissajous' Figure चल रहा था उसके experimental method के बारे में, ठीक है। हम लोगों ने एनालिटिकल मेथड, ठीक है, यानी कि जो मैथमेटिकल मेथड होता है वो हम लोगों ने देखा। उसके बाद हम लोगों ने देखा ग्राफिकल मेथड, दो मेथड हम लोगों ने देखा। अब हम लोग देखेंगे experimental method, और ये लास्ट वीडियो होने वाला है Lissajous' Figure के बारे में। और इस वीडियो से आप लोगों को ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी मिल जाएगा, ठीक है। इस वीडियो से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, ये जो वीडियो, आज जो वीडियो का टॉपिक है उससे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनने का बहुत ज़्यादा चांस है और रहता है, ठीक है। तो देखिए, हम लोग आज बात करेंगे, अ, फॉर ऑब्टेनिंग या demonstrating for the formation of Lissajous' figure. Lissajous' figure का डेमोन्स्ट्रेशन हम लोग एक्सपेरिमेंटली में कैसे कर सकते हैं, एक्सपेरिमेंटल क्या-क्या मेथड है जिससे हम लोग Lissajous' Figure को ऑब्टेन कर सकते हैं, ठीक है। तो अलग-अलग किताब देखिएगा तो अलग-अलग जो है वो आपको, अ, experimental method देखने को मिलेगा। यहाँ पे हम लोग डिस्कस करेंगे optical method के बारे में। लिख दिया गया है यहाँ पे तीन चार मेथड। optical method होता है, वाइब्रेशनल माइक्रोस्कोप है, ब्लैकबर्न्स पेंडुलम है, रे ऑसिलोग्राफी, ठीक है।
थॉट
यहाँ पे, अ, जो मेथड आपको दिख रहा है अलग-अलग आप बुक देख के, अ, उसको भी देख सकते हैं या फिर यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं। हम लोग बात करेंगे सिर्फ एक मेथड के बारे में, ये वाला जो experimental method है, optical method. उसके बाद इसका जो इसी के ऊपर हम लोग एक यूजेस के बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो आज जो बात होगा वो होगा experimental method के बारे में, Lissajous' Figure को एक्सपेरिमेंटली कैसे हम लोग देख सकते हैं। उसके बाद हम लोग जो है वो, अ, एप्लीकेशन कहिए या यूजेस कहिए, Lissajous' Figure का क्या यूज़ है या एप्लीकेशन है उस पर बात करेंगे। ये जो experimental method है हमारे पास optical method जिस पे हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, इसका एक वीडियो भी आपको देखने को मिलेगा, एक्सपेरिमेंटल, अ, एक्सपेरिमेंटल वीडियो भी आपको देखने को मिलेगा। पहले हम लोग इसको समझ लेते हैं, उसके बाद आप वो वीडियो देखिएगा तो वो वीडियो भी आपको समझ में, अ, तब जो है वो दोनों आप जब मिलाइएगा दोनों को तब आपको समझ में आ जाएगा कि ये optical method काम कैसे करता है। तो उस वो वीडियो जो है वो यूट्यूब पे हमें, अ, ऐसे ही स्क्रॉल करते हुए मिला था, तो हम लोगों ने डाउनलोड कर लिया। डाउनलोड करके आपको इसी वीडियो में दिखा दिया जाएगा, ठीक है। तो optical method देख लेते हैं, उसके बाद यूजेस देखेंगे। तो सबसे पहले अरेंजमेंट देखिए कैसे अरेंजमेंट किया गया है यहाँ पे, उसके बाद देखेंगे काम कैसे करता है। तो क्या-क्या लिया गया है यहाँ पे देखिए, ये एक ट्यूनिंग फोर्क है, यहाँ पे दूसरा ट्यूनिंग फोर्क है, दो ट्यूनिंग फोर्क। ट्यूनिंग फोर्क क्या होता है, ऐसे टाइप का जो, अ, अ, क्या बोलते हैं वाइब्रेशन करने वाला एक, म, इंस्ट्रूमेंट होता है कहिए, ठीक है। ट्यूनिंग फोर्क क्या होता है, एक इंस्ट्रूमेंट होता है। तो एक इंस्ट्रूमेंट ट्यूनिंग फोर्क यहाँ पे लिया गया है, एक ट्यूनिंग फोर्क यहाँ पे लिया गया है। अब ये दोनों ट्यूनिंग फोर्क को जो है वो परपेंड ऐसा अरेंज किया गया है कि दोनों क्या है एक दूसरे के परपेंडिकुलर है, दोनों क्या है एक दूसरे के परपेंडिकुलर है, यानी कि दोनों के बीच में, अ, एंगल क्या है, राइट एंगल है। और राइट एंगल रहेगा या फिर परपेंडिकुलर रहेगा तभी हम लोग को Lissajous' Figure देखने को मिलता है। ये तो बेसिक है, हम लोग जो है वो, अ, चार पांच लेक्चर से करते आ रहे हैं कि superposition of perpendicular, ठीक है, परपेंडिकुलर से एस एच एम, तभी Lissajous' Figure, अ, मिलता है हम लोगों को।
तो एक हमारे पास ये F2 tuning fork है, एक है हमारे पास F1 tuning fork. F1 को मान लीजिए हम लोगों ने हॉरिजेंटली जो है वो रखा हुआ है वाइब्रेट करने के लिए, यानी एक्स एक्सिस के अलोंग बोल सकते हैं। और Y को जो है सॉरी ये जो F2 fork है ट्यूनिंग फोर्क, उसको Y के अलोंग या फिर वर्टिकली कहिए, ठीक है, ऐसे हम लोगों ने रखा हुआ है। दोनों क्या है, परपेंडिकुलर है। उसके बाद ये हमारे पास एक स्क्रीन है, ठीक है, ये एक स्क्रीन है जिस पे हम लोग लिसाजस फिगर ऑब्टेन करेंगे, देखेंगे कैसे जो है वो बनता है, कैसे फिगर बनता है, वो यहाँ पे स्पॉट होगा, ठीक है। ये स्पॉट है, यहाँ पे होगा हम लोगों का जो भी फिगर या पैटर्न जो भी कहिए, यहाँ पे जो चित्र होगा वो हम लोगों को दिखाई देगा। और ये यहाँ पे एक लाइट सोर्स है, यहाँ से क्या करेगा, लाइट निकलता है, ठीक है। तो ये हमारे सारे चीज़ हो गए जो जो हम लोगों ने यूज़ किया हुआ है। ये एक चीज़ बच गया, यहाँ पे है मिरर लगाया हुआ, ठीक है, एक है मिरर लगाया हुआ, प्लेन मिरर लगाया हुआ है, और यहाँ पे यहाँ पे भी प्लेन मिरर लगाया हुआ है, ठीक है। एक एम वन प्लेन मिरर इसमें लगा हुआ है, एक एम टू प्लेन मिरर इसमें लगा हुआ है। अब ये काम कैसे करेगा, वर्किंग कैसे होता है इसका, ये समझ लेते हैं। सिंपल सा है, इसमें ज़्यादा कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है, कोई डिफिकल्ट वाला बात नहीं है। ये लाइट सोर्स है तो यहाँ से लाइट निकलेगा, ये लाइट निकला यहाँ से, ठीक है, यहाँ से लाइट निकला और इस एम वन मिरर पे आया। अब ये मिरर है प्लेन मिरर, तो इससे क्या करेगा, लाइट रिफ्लेक्ट करेगा। तो लाइट रिफ्लेक्ट होके एम टू मिरर पे चला गया, राइट रिफ्लेक्ट होके कहाँ पे गया, एम टू मिरर पे। पहले आया एम वन मिरर पे, फिर रिफ्लेक्ट होके गया एम टू मिरर पे, उसके बाद यहाँ से जो रिफ्लेक्ट हुआ तो ये रिफ्लेक्ट होके सीधा स्क्रीन पे गया, और स्क्रीन पे जो ये ओ पॉइंट है ये है इसका स्पॉट, ठीक है, ये है इसका स्पॉट। यहाँ पे भी, यहीं पे इसी पॉइंट पे जो भी फिगर या पैटर्न हम लोग को देखने को मिलेगा वो यहीं पे देखने को मिलेगा, यहीं पे जो बनाएगा वही हमारा लिसाजस फिगर हम लोग वहाँ पे ऑब्टेन करेंगे, ठीक है। इस तरह से हम लोग क्या कर सकते हैं, optical method से डेमोन्स्ट्रेट कर सकते हैं आ, क्या लिसाजस फिगर को। तो ऐसे वही चीज़ सब लिखा गया है, यहाँ पे देखिए लिख दिया गया है क्या, एफ वन एफ टू जो है वो दो ट्यूनिंग फोर्क है जिसका frequency ratio two is to one है, ठीक है। फ्रीक्वेंसी रेशियो दोनों का टू इज टू वन लिया गया है। शुरुआत में आप समझने के लिए अलग से ऐसे ही समझ सकते हैं, जब आप डिफ्रेंशिएट करने के लिए आते हैं तब फ्रीक्वेंसी रेशियो अलग कर देते हैं, तो जो फिगर बनता है वो हम लोग को डिफाइन एक फिगर होता है जिसका हम लोग नाम दे सकते हैं। अगर फ्रीक्वेंसी रेशियो यहाँ पे पता है तो जो फिगर बनेगा हम लोगों को पता है कैसा फिगर बनता है, एट, एट टाइप का एक फिगर बनता है, इस तरह से चाहे इस तरह से, ठीक है। तो फ्रीक्वेंसी रेशियो हम लोग अगर टू इस टू वन दे रहे हैं तो जो स्पॉट पे यहाँ पे जो फिगर बनेगा, यहाँ पे जो फिगर बनेगा लाइट का, ये वाला जो यहाँ पे जो फिगर बनेगा वो ऐसा बनना चाहिए, एट वाला, ठीक है, इस तरह से, इस तरह से, ठीक है। तो वही चीज़ यहाँ पे लिखा गया है। ये दोनों क्या है, plane at the right angle to each other, दोनों राइट एंगल पे है। The prong of F one vibrate in horizontal, ये सारा चीज़ बताया गया। एफ टू जो है वो वर्टिकली, ये सारा चीज़ बता दिया गया। एम वन एम टू जो है वो दो प्लेन मिरर है, एफ वन और एफ टू से आ, क्या किया है, अटैच कर दिया गया है। एक लाइट सोर्स है और एक स्क्रीन है, यहाँ पे लिखना जो है वो छूट गया है। एक स्क्रीन यूज़ किया गया है, एक लाइट सोर्स और एक स्क्रीन यूज़ किया गया है ऑब्टेन करने के लिए ऑब्वियसली।
अब और वर्किंग कैसे होता है, तो वर्किंग भी बता दिया गया आपको। एक जो है वो लाइट निकलता है सोर्स एस से और एम वन मिरर पे पड़ता है, लाइट एस सोर्स निकलता है, एम वन मिरर पे पड़ता है, एम टू पे रिफ्लेक्ट होके कहाँ जाता है, एम टू पे जाता है, और एम टू से रिफ्लेक्ट होके ओ पे जाता है, और ओ पे स्पॉट ऑफ लाइट जो है वो वहीं पे जो है वो एक शार्प तरह का इमेज या फिर जो भी कहिए आप वहाँ पे देखने को मिलता है। अब क्या करेंगे, यहाँ पे देखिए, अब क्या करेंगे, अब क्या क-, अ, अगर आप वीडियो देखिएगा तो उसमें भी पहले जो किया गया है उसी तरह से आप इसको समझिए कि पहले एफ वन को क्या करेंगे, वाइब्रेट करवाएंगे, यानी कि पहले, अ, एफ वन को जो है वो, अ, एक कोई फ्रीक्वेंसी देके क्या करेंगे, वाइब्रेशन, अ, वाइब्रेशन के में लेके आएंगे, ऑसिलेशन करवाएंगे कह सकते हैं। तो जब अकेला एफ वन सिर्फ एफ वन, अ, ऑसिलेट करेगा, जब एफ वन सिर्फ वाइब्रेट करेगा तो यहाँ पे जो फिगर बनेगा उसको नोट कर लेंगे, यहाँ पे जो फिगर बनेगा उसको नोट कर लेंगे। अ, ये क्या है, हॉरिजेंटल है, तो कुछ इस तरह से जो है वो फिगर बनता हुआ दिखाई देगा, इस तरह से, इस तरह से कुछ ऐसे जो है वो जैसे वीडियो में आप देख रहे होंगे ऐसे दिखाई देगा। उसके बाद अगर इसको छोड़िए, इसको अब छोड़ दीजिए, इसको एक बार वाइब्रेट करा के, इसको ऑसिलेट करवा के यहाँ पे जैसा फिगर बना या जैसा पैटर्न हम लोग को दिखने को मिला उसको हम लोगों ने नोट कर लिया। फिर क्या करेंगे, सिर्फ ये वाला जो फोर्क है, ये वाला जो, अ, ट्यूनिंग फोर्क है, सिर्फ इसको वाइब्रेट कराएंगे, इसको वाइब्रेट कराएंगे पहले और नोट कर लेंगे जैसा यहाँ पे जो भी चीज़ यहाँ पे जैसा भी पैटर्न यहाँ पे हम लोग को देखने को मिले। फिर हम लोग इसको जो है वो वाइब्रेट कराएंगे, ये वाला ट्यूनिंग फोर्क है इसको वाइब्रेट कराएंगे और फिर यहाँ पे देखेंगे कि कैसा बनता है, ठीक है, यहाँ पे कैसा बनता है वो चीज़ नोट कर लेंगे। अब दोनों अलग-अलग वाइब्रेट करवा के हम लोगों ने देख लिया कैसा बनता है। उसके बाद दोनों को एक साथ वाइब्रेट करवा देंगे, दोनों को एक साथ वाइब्रेट करवा देंगे, जिसका फ्रीक्वेंसी रेशियो हम लोगों ने क्या रखा है, टू इस टू वन रखा है, ठीक है, टू इस टू वन रखा है। आप सेम फ्रीक्वेंसी भी रख सकते हैं, जब आप सेम फ्रीक्वेंसी रखेंगे दोनों का तो यहाँ पे एक कांस्टेंट फिगर मिलेगा, ठीक है, वो चेंज होता हुआ नहीं दिखाई देगा इस तरह से। जब आप फ्रीक्वेंसी को अलग-अलग रखेंगे तभी यहाँ पे जो फिगर बनेगा वो चेंज होता हुआ दिखाई देगा। तो हम लोगों ने यहाँ पे क्या किया है, frequency ratio two is to one रखा है, ताकि यहाँ पे जो फिगर मिलेगा हम लोगों को वो कोई ऐसा फिगर मिले जिसका नाम दे सके और वो चेंज होता रहे, थोड़ा सा, अ, वेरिएबल रहे, ठीक है। तो दोनों को क्या किया हम लोगों ने, एक साथ क्या किया, वाइब्रेट करवाया, और दोनों को एक साथ जो वाइब्रेट करवाया तो हम लोगों ने देखा कि यहाँ पे जो हम लोगों को फिगर मिला, स्पॉट मिला, वो क्या मिला हम लोगों को, स्पॉट ऑफ लाइट कैसे दिखा हम लोगों का, फिगर ऑफ एट के जैसे, फिगर ऑफ एट के जैसे। तो वही चीज़ यहाँ पे लिखा गया है, ज-, जब ट्यूनिंग फोर्क एफ वन सिर्फ वाइब्रेट करेगा तो वो एक्स ओ एक्स यानी इस तरह से यहाँ पे जो लाइन है इस तरह से क्या होगा, इस लाइन के अलोंग वाइब्रेट करेगा। और उसके बाद जब हम लोग एफ टू को वाइब्रेट करवाएंगे सिर्फ, तो वो इस लाइन के अलोंग यानी वाई ओ वाई के अलोंग, वाई ओ वाई डैश के अलोंग जो है वो क्या करेगा, वाइब्रेट करेगा इस एक्सिस के अलोंग, ठीक है।
और जब दोनों को वाइब्रेट करवाएँगे, ठीक है, यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है one when F one and F two vibrate simultaneously and are in phase, same phase, ठीक है, यानी कि फाइव बराबर यहाँ पे जीरो रखा गया है, फाइव बराबर क्या रखा गया है, जीरो रखा गया है, सेम फेज में है। तो the spot of the trace, the spot of light traces the figure of eight. तो हम लोगों का कैसा फिगर वहाँ पे दिखाई देगा, फिगर ऑफ एट के जैसा, ठीक है, जो हम लोगों ने देखा हुआ है पहले भी कि फ्रीक्वेंसी रेशियो अगर ऐसा रखते हैं और फाइव फेज डिफरेंस अगर जीरो रखते हैं तो हम लोगों का फिगर जो है वो ऐसा या फिर ऐसा एक्सिस के ऊपर है, फिगर ऑफ एट, एट के जैसा एक फिगर हम लोग को दिखाई देता है। और ये चीज़ भी लिख दिया गया है कि अगर फ्रीक्वेंसी फोर का जो है वो सेम है, एग्जैक्टली सेम है, तो फिगर जो है वो कांस्टेंट दिखाई देगा शेप में। अब इसी चीज़ को हम लोग जो है वो एक वीडियो, वीडियो के थ्रू समझ लेते हैं कि कैसा एक्सपेरिमेंटली दिखाई देता है, ऐसा होता भी है या नहीं भी होता है, या फिर एक्सपेरिमेंटली ऐसे दिखा, बस लिख दिया गया है। तो वही एक्सपेरिमेंट को आप देख लीजिए। उसके बाद हम लोग चलेंगे यूजेस के ऊपर कि जो लिसाजिस फिगर का है वो कितना यूज़ है या कैसा यूज़ है, कैसे हम लोग लिखेंगे।
Motion. My light source is a laser, and that laser is fired onto a tuning fork which has a small mirror attached to it that is bounced back over to this tuning fork, which is then bouncing it onto the screen. We made sure that those tuning forks were at 90 degrees to each other. That one's vertical and that one's horizontal. Let's have a look what we see on the screen if we allow only one tuning fork to vibrate. Now let's have a look at the other one. But what happens if I allow both of them to ring at the same time? Now we're getting an interesting pattern, and that's an example of a Lissajous figure.
तो वीडियो देखने के बाद आप लोगों को पता चल गया होगा कि ये जो optical method है ये कैसे हम लोगों ने यहाँ पे लिखा हुआ है, कैसे काम करता है। इसी चीज़ को हम लोगों ने डिस्कस कर लिया है। अब हम लोग आगे बढ़ेंगे यूजेस के ऊपर या फिर कहिए एप्लीकेशन के ऊपर कि लिसाजिस फिगर का क्या एप्लीकेशन है या क्या यूजेस है। तो सेम उस वही बात कि अलग-अलग बुक में देखिएगा तो अलग-अलग तरह का चीज़ें आपको दिखाई देगा। हम लोग सिर्फ यहाँ पे दो चीज़ें लेके आए हैं जिसमें एक चीज़ को डिस्कस करेंगे। optical method हम लोगों ने एक्सपेरिमेंटली, experimental method देखा, तो उसी चीज़ को यूज़ करके हम लोग जो है वो दूसरा चीज़ जो है वो डिटरमाइन करेंगे, फ्रीक्वेंसी डिटरमाइन करेंगे, ताकि दोनों रिलेस, रिलेट हो जाए और आपको समझने में आसानी हो। तो एक चीज़ यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, टाइम पीरियड का रेशियो जो है वो डिटरमाइन कर सकते हैं, लिसाजस फिगर को यूज़ करके टाइम पीरियड का रेशियो डिटरमाइन कर सकते हैं। उसके बाद फ्रीक्वेंसी हम लोग अननोन फ्रीक्वेंसी, ट्यूनिंग फोर का अननोन फ्रीक्वेंसी या अननोन फ्रीक्वेंसी हम लोग क्या कर सकते हैं, डिटरमाइन कर सकते हैं लिसाजस फिगर को यूज़ करते हुए, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ है जिसमें हम लोग सिर्फ एक चीज़, ये जो यूजेज वाला है ये बहुत सिंपल सा है, इसमें बस लैंग्वेज है, चार पांच आप कह सकते हैं कि अगर आप 10-12 लाइन भी लिखते हैं तो ये चीज़ ख़त्म हो जाता है। उसके लिए आपको जो फिगर हम लोगों ने बनाया हुआ था फाइव बराबर ज़ीरो पे कैसा दिखता है, फिर हम लोगों के पास जो पाई बराबर पाई से टू पाई कैसा दिखता है, यानी ज़ीरो से टू पाई तक अलग अलग वैल्यू डाल के फाई का कैसा दिखता है, इसी चीज़ के ऊपर ये डिपेंड करता है और इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं। और इस चीज़ को हम लोगों ने अभी अभी देखा एक्सपेरिमेंटली मेथड से कैसे डिटरमाइन या कैसे डेमोन्स्ट्रेट करते हैं, कैसे ऑब्टेन करते हैं लिसाजस फिगर। इसी चीज़ को अब हम लोग जो है वो यूज़ कर लेते हैं अननोन फ्रीक्वेंसी में फ्रीक्वेंसी को डिटरमाइन करने में, ताकि दोनों रिलेट हो जाए और समझने में आसानी रहे। तो हम लोगों ने क्या किया, ए और बी क्या किया, दो फोर्क लिया, दो ट्यूनिंग फोर्क ए और बी लिया। ए का फ्रीक्वेंसी हम लोगों को नहीं पता है और बी का फ्रीक्वेंसी हम लोगों को पता है, ठीक है। तो जो जिसका फ्रीक्वेंसी नहीं पता है उसका फ्रीक्वेंसी ही पता करना है, वही क्या है, यूजेज है। अननोन फ्रीक्वेंसी को डिटरमाइन करना एक आ, क्या है, लिसाजिस फिगर का यूज़ है। तो दोनों ए और बी दो ट्यूनिंग फोर्क है, ए और बी दो ट्यूनिंग फोर्क है, दोनों ट्यूनिंग फोर्क का फ्रीक्वेंसी लगभग बराबर है, दोनों ट्यूनिंग फोर्क का फ्रीक्वेंसी लगभग बराबर है, एग्जैक्टली इक्वल नहीं है। इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है, दोनों का फ्रीक्वेंसी लगभग बराबर है लेकिन एग्जैक्ट इक्वल नहीं है, पूरा का पूरा जो है वो दोनों बराबर नहीं है, इक्वल नहीं है, लगभग इक्वल है, ठीक है। तो दोनों का फ्रीक्वेंसी एक, जिसमें एक का फ्रीक्वेंसी हम लोग को पता है, बी का फ्रीक्वेंसी हम लोगों को पता है, एन है, बी का फ्रीक्वेंसी क्या है, एन है, और ए का फ्रीक्वेंसी क्या है, एन वन है। ए का फ्रीक्वेंसी क्या है, एन वन है, जो जिस चीज़ को हम लोगों को निकालना है, एन वन को ही क्या करना है, डिटरमाइन करना है, एन वन निकालना है हम लोगों को, ठीक है। एन वन हम लोगों को पता नहीं है, एन पता है। तो दोनों फ्रीक्वें दोनों जो दोनों जो ट्यूनिंग फोर्क है उसको ऐसे अरेंज किया है जैसे जिससे जिससे हम लोगों को क्या मिले, लिसाजस फिगर मिले। तो दोनों अरेंज कैसे होते हैं, अभी अभी हम लोगों ने देखा दोनों को क्या करते हैं, परपेंडिकुलरली क्या करते हैं, प्लेस कर देते हैं, दोनों को क्या करते हैं, परपेंडिकुलर प्लेस करते हैं। उसी तरह से वही अरेंजमेंट यहाँ पे हम लोगों ने यूज़ किया है। वही चीज़ यहाँ पे लिखा गया है कि the two tuning forks are arrange to obtain Lissajous figure as in the optical method. जैसे हम लोगों ने optical method में यूज़ किया हुआ है वैसे ही अरेंजमेंट हम लोगों ने यूज़ किया। आगे बढ़ते हैं, आगे क्या लिखा हुआ है, as the tuning fork are slightly differ in frequency the phase difference between the two changes with time. दोनों का फ्रीक्वेंसी क्या है, स्लाइटली डिफरेंस, यानी हल्का सा डिफरेंस है, हल्का सा डिफरेंस है, यानी दोनों बराबर नहीं है, हल्का जो है वो दोनों लगभग बराबर है, यानी कि दोनों अलग अलग है लेकिन बहुत ही कम मायने में अलग अलग है, बहुत कम वैल्यू से अलग अलग फ्रीक्वेंसी है, ठीक है। फेज डिफरेंस समय के साथ दोनों के दोनों के बीच का जो फेज डिफरेंस है समय के साथ क्या करेगा, चेंज करेगा। अब ये देखिए समय के साथ चेंज करेगा, ये हम लोगों ने क्या देखा था, जीरो से लेके जीरो वैल्यू से लेके टू पाई तक अलग अलग शेप में फिगर हम लोगों को दिखाता है, अलग अलग शेप में, ठीक है। कभी हम लोगों को एट दिखाता है, कभी इस तरह से फिगर दिखाता है, कभी पैराबोला, कभी पैराबोला दिखा देता है, कभी ऐसे ऐसे दिखा देता है, कभी ऐसे करके ऐसे दिखा देता है, ठीक है। तो ये हम लोगों का क्या है, Lissajous फिगर है, जो हम लोगों को अलग अलग पॉइंट, अलग अलग फेज डिफरेंस पे हम लोगों ने देखा। फाइव का वैल्यू अगर हम लोग अलग अलग रखें, जीरो से लेके टू पाई तक अलग अलग रखें तो अलग अलग फिगर मिला, ठीक है। तो ये एक समय के बाद क्या हुआ था, हम लोगों ने देखा एक समय के बाद फिगर जो है वो अपने आप को क्या करता है, रिपीट करता है। फिगर क्या करता है, एक समय के बाद जैसे कि जीरो बराबर फाइव बराबर जीरो पे हम लोगों को क्या देखने को मिला था, एट, फिगर ऑफ एट देखने को मिला, मिला था। तो फाइव बराबर पाई पे भी फिगर ऑफ एट देखने को मिलेगा। फाइव बराबर पाई पे भी हम लोगों को क्या हुआ, फिगर ऑफ एट देखने को मिला, जैसे कि हम लोगों ने फिगर में बनाया हुआ था। तो ये जो रिपीट हुआ, एक साइकिल रिपीट हुआ, ये जो एक साइकिल रिपीट हुआ उसमें कुछ समय लगता है, उसमें कुछ समय लगता है, तो उसी समय को हम लोग जो है वो टी मान लेते हैं, उसी समय को हम लोग टी मान लेते हैं जिस समय के बाद जो Lissajous फिगर है एक साइकिल अपना कंप्लीट करता है, ठीक है। तो suppose, suppose the Lissajous figure go through the complete cycle, एक कंप्लीट साइकिल, साइकिल कंप्लीट करता है कितने टाइम के बाद, टी सेकेंड के बाद। एक साइकिल Lissajous फिगर एक साइकिल कंप्लीट करता है, यानी अपने आप को एक रिपीट करता है कितने टाइम के बाद, टी सेकेंड के बाद अपने आप को रिपीट करता है Lissajous फिगर। तो दोनों का बीच का जो डिफरेंस होगा, दोनों के बीच का डिफरेंस यानी कि ए और बी के बीच का difference, frequency of A, A का जो फ्रीक्वेंसी और बी का फ्रीक्वेंसी के बीच का डिफरेंस, डिफरेंस कहने का मतलब क्या, डिफरेंस जहाँ पे लगा देते हैं वहाँ पे निगेटिव, निगेटिव साइन माइनस आ जाता है। तो दोनों के बीच का डिफरेंस, ए और बी के फ्रीक्वेंसी के बीच का डिफरेंस जो है वो टाइम पे डिपेंड करने लगेगा। ये भी तो फ्रीक्वेंसी है, ठीक है, ये भी फ्रीक्वेंसी है, तो ये हो जाएगा हमारे पास। तो ए का फ्रीक्वेंसी अगर एन वन है और बी का फ्रीक्वेंसी अगर एन है तो और दोनों का बीच का डिफरेंस वन बाई टी है, तो डिफरेंस कहने का मतलब माइनस, तो N one minus M N two, sorry N two नहीं होगा यहाँ पे, N, N one minus N is equal to one by T. ये हमारे पास क्या हो गया, फ्रीक्वेंसी आ गया। अब यहाँ से एन वन फ्रीक्वेंसी तो हम लोगों को निकालना है, ठीक है, एन वन ही क्या है, अननोन फ्रीक्वेंसी है, तो एन वन अननोन फ्रीक्वेंसी है, तो एन वन बराबर हो जाएगा हमारे पास, एन को इस तरफ से इस तरफ लेके जाएंगे और plus minus one by T, ये हमारे पास आ गया एन वन फ्रीक्वेंसी के निकालने के लिए जो इक्वेशन हमारे पास आया, ये हमारे पास आया। अब इसको आगे बढ़ाएंगे, तो आगे बढ़ाने से पहले जो हम लोगों ने वाइब्रेशन स्टार्ट किया था, जो हम लोगों ने वाइब्रेशन स्टार्ट किया था उस वाइब्रेशन में थोड़ा सा चेंजेस करेंगे, उस वाइब्रेशन में थोड़ा सा चेंज करेंगे। ये जो N one, N one frequency वाला ए था, ए जो था, ये फोर, ये जो ट्यूनिंग फोर्क है, इस ट्यूनिंग फोर्क में थोड़ा सा वैक्स लगाएँगे, मोम लगा देंगे, थोड़ा सा वैक्स लगाएँगे, मोम लगा देंगे, ठीक है। इतना तक मिलने के बाद देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है a small amount of wax is applied on one of the prongs of A. A के किसी एक प्रोंग्स में, ये प्रोंग्स है, इसको प्रोंग्स बोलते हैं, ठीक है। ये ट्यूनिंग फोर्क है, ये पूरा क्या हुआ, ट्यूनिंग फोर्क। और इसका जो एक है, ये वाला जो है, ये, ये वाला जो है, ये क्या है हमारे पास, प्रोंग्स है, ठीक है। ये प्रोंग है, इसको बोलते हैं प्रोंग, ठीक है। ये प्रोंग है जो वाइब्रेट होता है। तो एक, एक प्रोंग पे हम लोगों ने क्या किया, एक के प्रोंग पे हम लोगों ने क्या किया, वैक्स लगा दिया। वैक्स करेगा क्या, फ्रीक्वेंसी को डिक्रीज करेगा। वैक्स क्या करेगा, the waxing decreases the frequency of the tuning fork. तो जिस ट्यूनिंग फोर्क पे ए पे हम लोगों ने क्या किया, वैक्स लगा दिया, मोम लगा दिया, तो वो मोम क्या करेगा, फ्रीक्वेंसी को डिक्रीज कर देगा। वो मोम क्या करेगा, फ्रीक्वेंसी को डिक्रीज करेगा। तो पहले हम लोगों ने वाइब्रेट किया, दो, पहले हम लोगों ने जो वाइब्रेशन देखा, जो वाइब्रेशन हम लोगों ने जो साइकिल कंप्लीट हो रहा था वो टी के बाद कंप्लीट हो रहा था। टी सेकेंड के बाद हम लोगों ने माना कि जो फिगर है, Lissajous फिगर, वो अपने आप को रिपीट कर रहा है, एक साइकिल कंप्लीट कर रहा है टी सेकेंड के बाद। अब हम लोग मोम लगाने के बाद, मोम लगाने के बाद ए में हम लोगों ने मोम लगा दिया, ए जो ट्यूनिंग फोर्क है उसमें हम लोगों ने मोम लगा दिया, और मोम लगाने के बाद, वैक्स लगाने के बाद का जो टाइम होगा कंप्लीट साइकिल का, उसको हम लोगों ने टी वन मान लिया। मोम लगाने के बाद जो वाइब्रेशन होता है, जो साइकिल कंप्लीट होता है, उस कंप्लीट साइकिल का टाइम हम लोग ले लेते हैं टी वन। पहले क्या था, मोम लगाने से पहले, पहले मोम लगाने से पहले हम लोगों ने माना कि टी सेकेंड के बाद वो रिपीट कर रहा है, मतलब कि साइकिल कंप्लीट हो रहा है, ठीक है। टी सेकेंड में साइकिल कंप्लीट हो रहा है। उसके बाद हम लोगों ने मोम लगाया, मोम लगाने के बाद जो साइकिल कंप्लीट हो रहा है उसको हम लोगों ने माना टी वन सेकेंड लग रहा है, ठीक है। उसी चीज़ को हम लोगों फिर से जितना हम लोगों ने किया था उसी चीज़ को मोम लगाने के बाद रिपीट करेंगे। तो repeat the experiment and note the time taken to complete one cycle of operation. और उसी टाइम को हम लोगों ने टी वन मान लिया, उसी टाइम को हम लोगों ने टी वन मान लिया, ठीक है। अब अगर ये T one, if T one, ये जो नया वाला टाइम है मोम लगाने के बाद जो कंप्लीट साइकिल का टाइम है टी वन, अब ये टी वन अगर टी से लेस है, जो पहले वाला टी था, जो पहले वाला टी था मोम लगाने से पहले, मोम लगाने से पहले Lissajous फिगर टी सेकेंड के बाद एक टी सेकेंड में एक कंप्लीट साइकिल कर रहा था, और यहाँ टी वन सेकेंड में जो है वो कंप्लीट साइकिल कर रहा है। तो दोनों का, दोनों का अगर बीच का हम लोग अब केस ले तो पहला और दूसरा केस बनेगा जब ये इससे ज़्यादा हो एक बार या फिर ये इससे ज़्यादा हो एक बार, ठीक है। दोनों एक दूसरे से हो सकता है एक बार ये ज़्यादा हो एक बार वो ज़्यादा हो।
तो पहले केस हम लोग लेते हैं, अगर T one less than T है, टी वन अगर लेस देन टी है तो हमारे पास ये फिगर, ये इक्वेशन बन के आएगा और एन वन हम लोग इस तरह से डिटरमाइन कर पाएंगे। टी वन अगर टी से लेस है तो एन वन बराबर N plus one minus T, अब वन बाई टी। अब ये जो निगेटिव का साइन था plus one, plus minus one by T था, इसमें सिर्फ ये प्लस वाला रह जाएगा जब टी वन जो है वो लेस देन टी रहेगा। अब ये जो टू है, टू केस है, इसमें टी वन को क्या करेंगे, ग्रेटर मान लेंगे टी से, ग्रेटर मान लेंगे टी से। अगर हो सकता है टी वन टाइम ही टी, टी वाला टाइम से ज़्यादा हो, टी वन टाइम टी से ज़्यादा हो मान लेते हैं, तो हमारे पास आ जाएगा एन वन बराबर ये जो अननोन फ्रीक्वेंसी है एन वन, जिस फ्रीक्वेंसी के बारे में हम लोग पता करने के लिए ये चीज़ कर रहे हैं, तो एन वन बराबर क्या हो जाएगा, N one minus one by T. ये इक्वेशन और ये इक्वेशन हमारे पास आ जाता है। अब यहाँ से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनता है कि जो Lissajous' Figures का है, Lissajous' Figures का यूज़ हम लोग किस तरह से करते हैं, किस किस चीज़ में यूज़ होता है। तो आप फ्रीक्वेंसी, अननोन फ्रीक्वेंसी पता करने के लिए यूज़ करते हैं, इसमें ऐड कर लीजिएगा फेज डिफरेंस भी पता करने के लिए, फेज फेज डिफरेंस भी डिटरमाइन कर सकते हैं इसको यूज़ करके, ठीक है। तो in this way the correct value of unknown frequency N one, N one unknown frequency था जिसके बारे में हम लोग को नहीं पता था, तो इस तरह से हम लोग क्या कर सकते हैं, डिटरमाइन कर सकते हैं जब एन फ्रीक्वेंसी नोन हो और टी क्या है हम लोगों के पास Lissajous' Figures का टाइम पीरियड है, ठीक है, Lissajous' Figures का टाइम पीरियड है। तो ये हमारे पास यूजेस हो चुका है Lissajous' Figures के। Lissajous' Figures के बारे में हम लोग आगे और नहीं पढ़ेंगे। सिलेबस के हिसाब से एक यूजेस, एक वो जो है वो आप लोगों को कॉन्सेप्ट सिर्फ लिखा हुआ है, तो कॉन्सेप्ट के हिसाब से आप लोगों को बता दिया गया है। इसमें और एक मेथड है या फिर यूजेस आप बोल सकते हैं, आप अलग से भी लिख सकते हैं, बुक से डायरेक्ट का डायरेक्ट लिख सकते हैं। लैंग्वेज वाला टर्म है इसीलिए जो है वो ज़्यादा आप लोगों को नहीं करवाया जा रहा है। यूज़ ज़रूरत पड़ेगा तो आप लोगों को बाद में करवा दिया जाएगा। फिलहाल इसके बाद हम लोग जो है वो वेव्स शुरू करेंगे। इसके एक दो दिन ब्रेक लेने के बाद हम लोग जो है वो waves यानी यूनिट थ्री शुरू करेंगे। तो यूनिट वन और यूनिट टू आप लोगों का कंप्लीट हो चुका है मेजर सब्जेक्ट के लिए, आ, या फिर माइनर के लिए कहिए तो यूनिट वन कंप्लीट हो चुका है और मेजर के लिए यूनिट वन यूनिट टू दोनों कंप्लीट हो चुका है मेजर फिजिक्स के लिए। तो हम लोग मिलेंगे अब अगले वीडियो में अगले यूनिट के टॉपिक वाले के साथ, waves वाले के साथ, ठीक है। तो ऑसिलेशन एंड waves है तो ऑसिलेशन खत्म हो चुका है, अब waves में मिलेंगे एक दो दिन गैप लेने के बाद। तब तक आप लोग जो है वो यहाँ पे यूनिट वन और यूनिट टू जो भी कंप्लीट हुआ है उसका नोट्स एक बार फिर से देख लीजिएगा, रिवाइज कर लीजिएगा। एग्जाम सामने है तो उसके हिसाब से आपको काम करना पड़ेगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में अगले अपडेट के साथ LNMU Notes के यूट्यूब चैनल पे।